Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम Vikash Nehra है एंड आज के वीडियो में अपन बात करेंगे difference between EBS and instance store के बारे में। तो EBS का मतलब होता है elastic block storage and second one है Instance store. लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my YouTube channel. AWS से रिलेटेड मैं डेली वीडियो डाल रहा हूँ तो वो भी आप ज़रूर देखें। तो EBS आपको कहाँ पे मिलेगा, इसमें यहाँ पे जब आप देखोगे EC2 में जब आके, तो यहाँ पे आपको Elastic Block Store आपको मिलेगा। एंड जो इंस्टांस वाला है वो आपको जब आप जब वहाँ पे इन ये यहाँ पे इंस्टांस जब आप क्रिएट करते हो तो वहीं पे ही एड ऑन होता है। एक्सटर्नल यहाँ से आप एड ऑन वगैरह उसमें नहीं कर सकते। तो पहले इन दोनों दोनों के बारे में डिफरेंस अपन जान लेते हैं कि क्या डिफरेंस है। तो EBS है इधर की साइड अपन ने Instance store डाल रखा है। तो जो डाटा का है कि इसमें मान लीजिए कि आपने एक इंस्टांस बनाया एंड उसमें जो वॉल्यूम है, जो स्टोरेज है वो मैनेज कर रहा है Instance store या EBS. अगर EBS मैनेज कर रहा है तो अगर आप उस VPS को स्टॉप या टर्मिनेट करोगे तो वो डिलीट नहीं होगा आपका डाटा। टर्मिनेट में वैसे बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग डिलीट की होती है, लेकिन वो भी आप हटा सकते हो। तो टर्मिनेट के बाद भी EBS जो भी आपका उसमें डाटा होगा ना वो डिलीट नहीं होगा। अगर आपका जो उसमें जो रूट वॉल्यूम है, रूट वॉल्यूम का म, म, मतलब होता है कि जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, अगर वहाँ पे मान लीजिए Instance store दिया हुआ है AWS के थ्रू, तो मान लीजिए Instance store पे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल्ड है। अगर ऐसा है तो जब आप उस इंस्टांस को स्टॉप भी कर दोगे तो आपका जो डाटा वगैरह है वो उड़ जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा। तो जैसे मैं आपको ये पहला आपको दिखा देता हूँ कि जैसे आप यहाँ पे इंस्टांस पे जाके लॉन्च पे जब आप क्लिक करते हो तो फिर यहाँ पे आप ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट करते हो, ठीक है। जैसे आप विंडोज सेलेक्ट कर रहे हो तो जैसे ही आप विंडोज सेलेक्ट करोगे, जैसे मैंने यहाँ पे T2 ये इन इंस्टांस टाइप T2 मैंने माइक्रो ले ले रखे हैं यहाँ पे। जैसे ही आप नीचे आओगे तो यहाँ पे देखो आ, जो रूट वॉल्यूम जो अभी ऐड होगी ना वो होगी EBS वाली। यहाँ पे Instance store का कोई यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पे जो EBS वाली जनरल पर्पज वो यहाँ पे ऐड होगी, तो आप यहाँ पे वो ऐड कर कर, कर, कर सकते हो। लेकिन EBS में भी बहुत टाइप हैं, यहाँ पे अलग अलग टाइप हैं। तो मैं यहाँ पे जो मिनिमम वाला है वो वही वही यहाँ पे ले लेता हूँ। यहाँ पे इसके डी डिफरेंट टाइप्स है वो कहीं अब अपन आगे के वीडियोस में डिस्कस करेंगे। तो इसमें यहाँ यहाँ पे जो अभी रूट वॉल्यूम है वो है EBS की, मतलब जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होगा ना वो Elastic Block Store में इंस्टॉल होगा। एंड जैसे ये ये आपने कर लिया एंड उसके बाद मैं यहाँ पे जैसे लॉन्च पे क्लिक करता हूँ तो एक EBS की वॉल्यूम यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। जैसे ही मैं यहाँ पे लॉन्च पे क्लिक करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे आपको एक नई टैब में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आता हूँ एंड यहाँ पे जो Elastic Block Store लिखा हुआ ना, इसकी वॉल्यूम में आता हूँ। तो अब अभी के लिए यहाँ पे कोई वॉल्यूम नहीं है, लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे आ, ये Vps क्रिएट करोगे तो यहाँ पे भी एक वॉल्यूम इसकी क्रिएट हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे इसको करता हूँ लॉन्च पे क्लिक, ये यहाँ पे सिक्योरिटी ग्रुप में सेलेक्ट कर, ये सिक्योरिटी से सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड लॉन्च पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो अभी क्या होगा कि यहाँ पे भी एक वॉल्यूम यहाँ आपकी क्रिएट होने लग जाएगी, बिकॉज जो आ, जो EBS वाला होता है वो डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होता है, वो नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट होता है। Instance store होता है ना, वो डायरेक्ट कनेक्ट होता है। जैसे अपन आपका जो से सिस्टम यूज़ कर रहे हो पीसी या लैपटॉप, तो उसके अंदर जो एचएसडी या एसएसडी है वो डायरेक्ट कनेक्ट होती है, तो उसको मान लो कि वो Instance store है। एक आप एक कोई हार्ड ड्राइव या जो भी है वो आप नेटवर्क के थ्रू ऐड कर रहे हो, तो वो इसमें EBS का है। जैसे मैं यहाँ पे इमेज के थ्रू आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे मान लो आपके सारे कंप्यूटर्स हैं एंड ये एक स्टोरेज का है जो इसमें जैसे EBS की जो डिस्क वगैरह है वो यहाँ पे, तो ये इन कंप्यूटर के नेटवर्क के थ्रू यहाँ पे इसमें कनेक्टेड है, इसमें डायरेक्टली इसके अंदर नहीं है। अंदर जो है वो Instance store वाला ना, वो इसके डायरेक्ट कनेक्ट रहती है, अदर जो EBS वाली है ना, है ना वो नेटवर्क के थ्रू कनेक्टेड रहती है। तो ये आप इसमें समझ लो। एंड उसके बाद जैसे ही यहाँ पे एक ये वॉल्यूम यहाँ पे क्रिएट हो गया, ओके, फिर मैं यहाँ पे आता हूँ इंस्टांस में, लेकिन जैसे ही आप इसको यहाँ पे इसको टर्मिनेट करूँगा मैं, तो ये भी साथ का साथ यहाँ पे टर्मिनेट टर्मिनेट हो जाएगा। लेकिन इसको आप क्या यहाँ यहाँ से ये क्या नाम है इसको अलग कर सकते हो इस इस Vps से, या फिर एक नया भी असाइन यहाँ पे आप कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इस पे जब आप क्लिक करोगे एड ऑन भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। और जैसे आप इस पे आप चेक करोगे तो यहाँ पे जब स्टोरेज वाले में जाओगे तो यहाँ पे एक आता है रिप्लेस रूट वॉल्यूम, तो आप एक नया वॉल्यूम भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे एक नया वॉल्यूम ऐड हो गया तो आप पुराने वाले वाले को यहाँ पे डिटैच कर मतलब उसको हटा सकते हो उससे, तो जैसे उस उसमें जो पुराना डाटा है वो आपका यहाँ पे सेफ रहेगा, फिर आप उससे वापस से अटैच कर सकते हो। तो ये सारा कुछ आप EBS में ही कर सकते हो, Instance store में ऐसा नहीं होता है। बैकअप का इस इसमें आते हैं कि इसमें ऑटोमेटिकली आप बैकअप वगैरह सारी चीज़ें आप इसमें बना सकते हो, लेकिन जो Instance store है इसमें आप नहीं बना सकते हो। मैनुअली बैकअप रिक्वायर्ड, आप मैनुअली ही बना सकते हो, अदरवाइज ऑटोमेटिक बैकअप इसमें नहीं होता है। परफॉर्मेंस का आते हैं कि इसमें जो EBS वाला ना, इसमें हाई एंड मतलब जो कंटिन्यूस आपका जो परफॉर्मेंस है वो रहता है, लेकिन Instance store में हाई होता है, लेकिन उसका वो जो कंटिन्यूस है वो रिक्वायर्ड नहीं है कि वो कभी आ, इतना हम मतलब परफॉर्मेंस आपको सेम ही दे। आ, इसकी हाई इसलिए रहती है because ये डायरेक्ट कनेक्टेड रहता है उससे, एंड जो EBS वाला है वो नेटवर्क के थ्रू कनेक्टेड रहता है, तो थोड़ा बहुत उसमें स्पीड का फ़र्क आपको मिलेगा मिलेगा। Instance store थोड़ा फास्ट मिलेगा, EBS थोड़ा उससे स्लो, लेकिन वो माइनर होता है, वो आपको उसमें पता नहीं लगेगा। कॉस्ट की बात बात करते हैं तो मोर एक्सपेंसिव एंड होता है जो EBS वाला, लेकिन EBS वाले में क्या आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें में मिलती हैं, आ, तो इसलिए एक्सपेंसिव भी चल, चलता है। इसकी जो साइज़ वगैरह है वो अपन कितनी भी इंक्रीज़ कर सकते हैं, घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, लेकिन Instance store की जो कॉस्ट है वो इफ़ेक्टिव इफ़ेक्टिव होती है, कम होती है EBS के कंपैरिजन में, लेकिन इसके वो इतने फ़ायदे नहीं हैं, तो इसलिए ज़्यादातर EBS ही यूज़ में लिया जाता है। अवेलेबिलिटी जोन, तो यहाँ पे क्या क्या होता है कि EBS को ना आप अटैच डी अटैच कर सकते हो। जैसे आपके पास दो तीन चार जोन है, आपने अगर दूसरे जोन में कर, कर, कर रखा है तो उसको पहले वाले से आप जैसे चार एक रीजन में तीन चार जोन होते हैं तो उसमें आप एक से डी एच एच करके दो दूसरे में उसको अटैच कर सकते हो। Instance store में ऐसा क्या होता है कि एक बार अगर आपने इंस्टांस लॉन्च कर दी तो उसके बाद आप उसको यूज़ नहीं कर सकते दूसरे रीजन वगैरह में या दूसरे जोन में। ओके, साइज़ का इसमें क्या होता है कि EBS वाले में तो आप इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर सकते हो बेसिकली, बिकॉज आप यहाँ से जस्ट आपको एक वॉल्यूम क्रिएट करनी है एंड वॉल्यूम क्रिएट करने के बाद जैसे मैं आपको एक दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैंने ये कर लिया एंड उसके बाद जनरल पर्पज तीस जी बी मैंने यहाँ पे कर लिया एंड क्रिएट वॉल्यूम पे मैं क्लिक करता हूँ। तो ये जैसे ही क्रिएट वो वो वॉल्यूम हो जाएगी तो मैं इसको क्या करूँगा, अटैच वॉल्यूम पे क्लिक करूँगा। तो अटैच वॉल्यूम पे क्लिक करके जो ये अपने एक Vps यहाँ पे क्रिएट किया है या जो एक इंस्टांस क्रिएट की है उस पर अपन अटैच कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ एंड जो इसका जो स्टेटस वगैरह है वो आपको यहाँ पे दिखा देगा कि ये ये वाली जो वो वॉल्यूम है वो तो यूज़ हो रही है, कहाँ पे हो रही है, यहाँ पे जो अपने एक इंस्टांस क्रिएट किया था इसमें आप स्टोरेज में देखोगे तो इसका जो नाम वगैरह वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला, ये देखो एट नाइन एच, ये वाली अप, अपनी इन यूज़ है, मतलब अपन इसको यूज़ में ले रहे हैं। एंड एक और वो वॉल्यूम अपन ने अभी एक ऐड की है तो उसको भी अपन ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ यहाँ पे आ गया, अभी की अभी देखो ये अवेलेबल है, जैसे ही मैं इसको अटैच करूँगा तो ये इन यूज़ हो जाएगा। तो मैं इसको करता हूँ अटैच। अटैच कौन सी इंस्टांस में करना है आपको वो इंस्टांस यहाँ पे दिख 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 जाएगी, लेकिन जो अवेलेबिलिटी जोन है वो अपना डिफरेंट है, तो वो अपन कहीं नेक्स्ट video में करेंगे। लेकिन इसका मैं थोड़ा सेम सेम जोन में एक क्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ। तो जो फर्स्ट वाले का था जोन में आपको यहाँ पे देख लेते हैं अपन, ये है टू बी। ओके, तो टू बी जोन वाले में वो है, तो एक यहाँ पे इसको मैं डिलीट कर देता हूँ जो अभी यूज़ में नहीं आ रही है। तो मैं डिलीट वॉल्यूम डिलीट, ओके, एक नई क्रिएट करते हैं एंड यहाँ पे तीस जी बी मैंने यहाँ पे रख दिया। एंड ये वाला है अपना U S A west two B, तो ये वाला है टू बी मैंने यहाँ पे कर लिया सेलेक्ट एंड क्रिएट है वो वॉल्यूम पे मैंने क्लिक कर दिया। अभी ये ये अभी क्रिएट हो रही है, जैसे ही क्रिएट हो जाएगी अपन उसको ऐड कर सकते हैं। ओके, अभी ये हो गया, इसको मैं करता हूँ अटैच वॉल्यूम एंड अभी जो अपना इंस्टांस है वो यहाँ पे आप अपने को दिखा देगा, बिकॉज जो पहले वाला था उसका जोन डिफरेंट था, अभी वाले में अपन ने सेम जोन का किया तो अभी ये अपने को वो जो अपनी इंस्टांस है वो यहाँ पे आप अपने को दिखा रहा है। ठीक है, यदि ये देख लो यहाँ पे सी डबल बी इसकी जो आईडी है ना इंस्टांस की, सेम आईडी ये ये रही। ओके, उसके बाद अटैच वॉल्यूम पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अभी देखो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो तो जैसे आप स्टोरेज पे जाओगे तो यहाँ पे आपको ओनली एक ही दिखा रहा है। तो जैसे ही मैं इसको अटैच करूँगा एंड ये देखो वॉल्यूम स्टेटस यहाँ पे इन यूज़ आ रहा है। ओके, तो मैं इसको भी थोड़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड इसको सेलेक्ट किया, स्टोरेज पे गया एंड यहाँ पे देखो दो वॉल्यूम यहाँ पे ऐड है। तो ये ओनली आप EBS में ही कर सकते हो, Instance store में नहीं होता ये। आ, तो साइज़ में है कि आप इसको इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर सकते हो, और जो Instance store की साइज़ है वो फिक्स होती है, कैनॉट बी इंक्रीज़ और डिक्रीज़। ओके, उसके बाद आते हैं यूज़ केस इनके क्या हैं। तो उस, उस, ये जो EBS वाला है वो सूटेबल फॉर डाटाबेस, मतलब सबके लिए EBS ही है। Instance store का ऐसा कोई यूज़ केस नहीं है, ये टेम्परेरी डाटा है। अगर आप जैसे ही आप मशीन को स्टॉप करोगे तो आपका जो डाटा वगैरह है वो सारा उड़ जाएगा। EBS में ऐसा नहीं होता है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप, जैसे मैं अभी अपने यहाँ पे दो वॉल्यूम है तो बाय डिफ़ॉल्ट ये जैसे ही आप इसको स्टॉप करोगे तब तो आपका डाटा सेफ रहेगा, ये डिलीट नहीं होंगी। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे ही आप इसको स्टॉप करोगे, जैसे ये इंस्टांस का स्टेटस है स्टॉप है, तब तब तक आपका यहाँ पे डाटा, ये जो वॉल्यूम्स अपने क्रिएट की थी वो टर्मिनेट नहीं होंगी, आपका डाटा सेफ रहेगा। मैं इसको दोबारा से स्टार्ट कर देता हूँ, स्टार्ट इंस्टांस। ठीक है, तो यहाँ पे अपनी इंस्टांस है वो दोबारा से स्टार्ट मैंने सेलेक्ट किया एंड एक्शन, Start. Okay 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 तो पहले इसको स्टॉप होने देते हैं कम्प्लीटली, उसके बाद ये इसको अपन स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो इंस्टेंस स्टेटस है वो यहाँ पे देखो स्टॉप आ रहा है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है स्टॉप होने में, तो उसके बाद ये आप इसको री स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे जब मैं वॉल्यूम पे आऊँगा तो ये अभी टर्मिनेट नहीं हुई है, जबकि अगर यहाँ पे अगर Instance store होती तो उसका जो डाटा वगैरह वो आपका कम्प्लीटली रिमूव हो जाता है। ओके, लेकिन EBS में ऐसा नहीं होता है, जो आपकी वॉल्यूम है वो अभी भी अटैच्ड है एंड अभी भी रनिंग में है। ओके, जैसे ही उसको आप स्टार्ट करोगे तो मैं इसको करता हूँ स्टार्ट, तो ये दोबारा से स्टार्ट हो जाएंगी एंड इसमें भी कोई आपका डिफरेंस नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप इसको टर्मिनेट करोगे, टर्मिनेट करते ही जो आपका जो आपने जो वो वो वॉल्यूम बना रखी हैं वो भी डिलीट हो जाएंगे। ओके, तो मैं अभी टर्मिनेट करके दे देखता हूँ, लेकिन स्टार्ट करने का आप अपने को वेट कर कर करना पड़ेगा because ये स्टेटस है वो अभी पेंडिंग में आ रहा है। तो जैसे ही इस स्टेटस यहाँ पे राइट का आता है उसके बाद अपन टर्मिनेट करके भी देखेंगे। तो यहाँ पे देखो जो स्टेटस है वो रनिंग में आ गया है एंड अभी भी जो अपनी वॉल्यूम वगैरह है वो रनिंग में है। जैसे ही आप इसको टर्मिनेट करोगे, मैंने यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर रखा है एंड मैं इसको टर्मिनेट कर देता हूँ, तो ये यहाँ पे आपको ऑप्शन मत मतलब ये आपको आ, ये बता रहा है कि E B S volume does not have deleted on termination, set be true after this instance is terminated, this volume may be okay. तो मैं इसको करता हूँ टर्मिनेट, ये टर्मिनेशन में अभी लग गई है एंड यहाँ पे अपन जो अपनी जो EBS वॉल्यूम है उसको भी चेक करते हैं। तो यहाँ पे जो अपनी इंस्टेंस है वो टर्मिनेटेड हो गई है एंड यहाँ पे जब आप वो वर्ल्ड इसमें आओगे वॉल्यूम में, तो यहाँ पे जो एक वो वॉल्यूम जो अपन ने एक्सटर्नल ऐड की थी ना, बाद में ऐड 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 की थी, वो तो यहाँ यहीं पे ही है, लेकिन जो उसका जो स्टेटस है वो यहाँ पे अवेलेबल आ गया है। तो इसको आप अदर जो भी आप इंस्टेंस क्रिएट करोगे उसके साथ अटैच भी यहाँ इसको आप कर सकते हो। लेकिन जो अपने इंस्टेंस के साथ जो एक EBS अपनी ऐड हुई थी या एक जो वॉल्यूम यहाँ पे ऐड हुई थी वो टर्मिनेट हो गई है, उसको भी आप बाय डिफ़ॉल्ट टर्मिनेशन का ही होता है उसको भी आप चेंज वगैरह कर सकते हो कि वो डिलीट ना हो। तो EBS का आप ऐसे फ़ायदा उठा सकते हो कि इसमें आप डाटा वगैरह लो लू लूज़ नहीं करते हो एंड आप कितनी भी साइज़ वगैरह इंक्रीज कर सकते हो कभी भी, जब आप आपका सर्वर रनिंग में है तब भी कर कर सकते हो। लेकिन जो Instance store है उसमें ऐसा कुछ नहीं है, आपने एक बार Vps क्रिएट कर लिया, उसके बाद जो जितना मिला आपको उतना मिला, उसको आपको आप उसको अपग्रेड वगैरह नहीं कर सकते। तो ये था दोनों में फ़र्क EBS और Instance store में। आगे के भी बहुत सारे वीडियोज AWS से रिलेटेड आएंगे, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड video देखने के लिए धन्यवाद।